पुलिस महानिरीक्षक ने थपथपाई एसपी केसर सिंह शेखावत की पीठ। धौलपुर से खास खबर। अवैध अग्नियास्त्र के खिलाफ चलाए गए अभियान में 8 सितंबर 2020 से दिनांक 1 नवंबर 2020 तक पूरे राज्य में कुल छह सौ छियासी हथियार बरामद किए गए हैं। जिला पुलिस अधीक्षक केसर सिंह शेखावत के नेतृत्व में इस अभियान में धौलपुर पुलिस द्वारा चौरासी अग्नियास्त्र जब्त कर अड़सठ लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जो राज्य में सर्वाधिक है। जिला पुलिस अधीक्षक के इस प्रशंसनीय कार्य की भूरी भूरी प्रशंसा करते हुए पुलिस महानिरीक्षक विजय कुमार सिंह ने उन्हें निजी पत्र लिखकर बधाई दी है तथा कहा है कि उम्मीद करता हूं कि भविष्य में इसी उत्साह का परिचय देते हुए अपराध एवं अपराधियों के प्रति प्रभावी कार्रवाई करने में सदैव की भांति इसी उत्साह का परिचय देते रहेंगे। वारा के निवर्तमान जिला कलेक्टर इंद्र सिंह राव की जमानत अर्जी खारिज। जयपुर से खास खबर। रिश्वत लेने के मामले में गिरफ्तार हुए वारा के पूर्व जिला कलेक्टर इंद्र सिंह राव की जमानत याचिका एसीबी कोर्ट में पेश हुई, जहां एसीबी जज प्रमोद मलिक तीखी टिप्पणी करते हुए राव की जमानत याचिका ठुकरा दी तथा एसीबी जज ने कहा कि राव ने किया भ्रष्टाचार के विरुद्ध जीरो टॉलरेंस नीति का उल्लंघन, जमानत होने पर गवाहों को प्रताड़ित करने और सबूतों से छेड़छाड़ की संभावना हो सकती है। ऐसे में निवर्तमान जिला कलेक्टर इंद्र सिंह राव को जमानत नहीं दी जा सकती तथा अर्जी को खारिज। रक्षक कैंसर ग्रुप के द्वारा काढ़ा वितरण एवं मास्क वितरण हुआ। राजाखेड़ा से खास खबर। नगर पालिका चेयरमैन वीरेंद्र जादौन एवं पुलिस चौकी प्रभारी के द्वारा मास्क वितरण किए गए। साथ ही कोरोना से बचाव को काढ़ा वितरित किया गया, जिसमें दिनेश प्रजापति, गिरिराज वर्मा, मनोज जैन, श्याम मोहन, प्रिंस जैन, अंकित जैन, पंकज गुप्ता, बनवारी राठौर, सोनू राठौर, शहीद खान, महेश सिनसिनवार आदि उपस्थित रहे। नगर पालिका चेयरमैन के द्वारा सबको मास्क लगाने के लिए कहा गया। उन्होंने कहा कि मास्क से आप अपने और अपने परिवार की सुरक्षा कर सकते हैं। आपका राजाखेड़ा स्वस्थ राजाखेड़ा बने, इसके लिए हम नागरिकों को जागरूक बनना पड़ेगा। राजाखेड़ा से बुद्ध सिंह उदैनिया की वाहन की नंबर प्लेट पर पदनाम लिखा होने पर होगा चालान। धौलपुर से खास खबर। दो पहिया एवं चार पहिया वाहनों पर रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ अगर कोई नाम लिखा होगा तो उस वाहन का चालान कर जुर्माना वसूल किया जाएगा। धौलपुर पुलिस चलाएगी विशेष अभियान। जिला पुलिस अधीक्षक केसर सिंह शेखावत ने बताया कि जिले में अनेक वाहनों पर पदनाम, जाति, नाम आदि लिखे हुए हैं, जो नए व्हीकल एक्ट के अंतर्गत गैरकानूनी हैं। अतः इस तरह के वाहनों के खिलाफ जनवरी के दूसरे सप्ताह से विशेष अभियान चलाया जाएगा तथा संबंधित वाहनों से जुर्माना वसूल किया जाएगा।
उचित मूल्य दुकान का आकस्मिक निरीक्षण, मिली भारी अनियमितता। बाड़ी से प्रमुख खबर। जिला कलेक्टर राकेश कुमार जायसवाल ने बाड़ी उपखंड क्षेत्र के ग्राम पंचायत विधौरा के गांव बदरैठा में उचित मूल्य की दुकान का किया आकस्मिक निरीक्षण। दुकान के रजिस्टरों की जांच करने पर स्टॉक में बड़ी भारी अनियमितता पाई गई। जिला कलेक्टर ने बाड़ी एसडीएम एवं तहसीलदार को मौके पर बुलाकर कार्रवाई करने का निर्देश। कृषि कानूनों के विरोध में किसानों के आंदोलन का अड़तीसवां दिन। दिल्ली के बॉर्डर से खास खबर। पंजाब एवं हरियाणा किसान दिल्ली बॉर्डर पर जो कृषि बिलों के विरोध में प्रदर्शन कर रहे हैं, वह आज अड़तीसवें दिन में प्रवेश कर गया। किसान संगठनों एवं सरकार के बीच 4 जनवरी को प्रस्तावित वार्ता में इसके समाधान निकलने की उम्मीद बनी हुई है। एक तरफ किसान नेता इन कानूनों को वापस लेने की मांग कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ सरकार हर तरह के संशोधन के लिए तैयार है। किसान नेताओं का कहना है कि शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन चलता रहेगा। देश भर के किसान नए कानूनों के विरोध में 26 जनवरी को देश भर में ट्रैक्टर मार्च निकालेंगे। मौसम ने करवट बदली, झमाझम हुई कस्बा में बारिश। बाड़ी से विशेष खबर। नव वर्ष के दूसरे दिन कस्बा में प्रातःकाल से ही बूंदाबांदी का सिलसिला प्रारंभ हो गया। बहुत मामूली बूंदाबांदी के कारण प्रातःकाल घूमने वालों का नियम तो जारी रहा, लेकिन दिन में कई बार छुमछुम बारिश हुई, जो सायंकाल चार बजे घनघोर गर्जना के साथ बिजली कड़कते हुए जोरदार बरसात में बदल गई, जिसमें मौसम जो पहले से ही ठंडा था उसके और ठंडा हो जाने की शंका व्यक्त की जा रही है। ठंड का मौसम फसलों के लिए लाभदायक है, लेकिन आम आदमी इस ठंड से त्रस्त है तथा किसानों को अपने खेतों में काम करने में भी काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। वामनी नदी आश्रम पर हुआ भंडारे का आयोजन। बाड़ी से प्रमुख धार्मिक खबर। ब्रह्मलीन संत पुरुषोत्तम दास महाराज के वामनी नदी आश्रम पर आज उनकी पुण्यतिथि पर भागवत कथा संपन्न होने पर विशाल भंडारा प्रसादी का आयोजन उनके भक्तों द्वारा जन सहयोग से किया गया। विशाल भंडारे में कस्बा एवं आसपास के गांव के सैकड़ों श्रद्धालुओं ने भोजन प्रसादी ग्रहण की। इस अवसर पर आश्रम के महंत बनवारी दास जी महाराज, राम भरोसे दास महाराज एवं कथा आचार्य योगेश तिवारी शास्त्री सैम्पू वालों ने व्यवस्थाओं को संभाला। बता दें कि ब्रह्मचारी बाबा श्री श्री 1008 पुरुषोत्तम दास महाराज की पुण्यतिथि पर प्रतिवर्ष श्रीमद् भागवत कथा एवं विशाल भंडारे का आयोजन किया जाता है, जिसमें बाड़ी के प्रबुद्ध जन बड़ी श्रद्धा के साथ भाग लेते हैं। मिड डे मील वर्कर्स को नई साल की सौगात। धौलपुर से प्रमुख खबर। कोरोना काल में स्कूल बंद रहे उस अवधि का मिड डे मील का बकाया मानदेय दिया जाएगा। शिक्षा विभाग के मिड डे मील आयुक्त ने किए लिखित आदेश जारी। राजस्थान शिक्षक एवं पंचायती राज कर्मचारी संघ के जिलाध्यक्ष ने राजेश शर्मा मुख्यमंत्री गहलोत एवं शिक्षा मंत्री का आभार जताते हुए धन्यवाद प्रेषित किया।
युवा कौशल योजना पुनः प्रारंभ, रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 15 जनवरी। बाड़ी से शिक्षा जगत की खास खबर। राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय बाड़ी में अध्ययनरत नियमित विद्यार्थियों के रोजगार उन्मुख कौशल प्रशिक्षण एवं दक्षता के लिए राजस्थान कौशल एवं आजीविका विकास हेतु कॉलेज शिक्षा के संयुक्त तत्वाधान में मुख्यमंत्री युवा कौशल योजना को पुनः प्रारंभ किया गया है। प्राचार्य डॉक्टर अरशद सिराज एवं योजना प्रभारी डॉक्टर अनिल कुमार ने बताया कि इस योजना के अंतर्गत इस सत्र 2020-21 में छात्रों के लिए रोजगार उन्मुख प्रशिक्षण कार्यक्रम ऑनलाइन उपलब्ध कराए जाएंगे। यह कार्यक्रम पूर्णतया निःशुल्क होगा। विद्यार्थियों को इन प्रशिक्षण कार्यक्रमों में प्रवेश के लिए आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा जयपुर द्वारा निर्धारित लिंक पर रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि 15 जनवरी 2021 है। महाविद्यालय के इच्छुक छात्र छात्राएं एवं प्रशिक्षण कार्यक्रम में ऑनलाइन आवेदन हेतु महाविद्यालय के प्रशिक्षण प्रभारी से संपर्क कर सकते हैं। बाड़ी से कान्हा कृष्णकांत किदरपुर वालों की रिपोर्ट। महाराजा सूरजमल ब्रज विश्वविद्यालय भरतपुर की एलएलबी परीक्षाएं स्थगित। भरतपुर से शिक्षा जगत की खास खबर। ब्रज विश्वविद्यालय के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर अरुण कुमार पांडे के अनुसार कुलपति के आदेशानुसार दिनांक 1 जनवरी 2021 से 23 जनवरी 2021 तक होने वाली विधि संकाय एलएलबी सेमेस्टर एवं वार्षिक पद्धति की मुख्य एवं ड्यू परीक्षाओं को अपरिहार्य कारणों से स्थगित किया जाता है। इन परीक्षाओं का विस्तृत संशोधन कार्यक्रम आगामी दिवसों में जारी कर विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जारी कर दिया जाएगा। साप्ताहिक अवकाश घोषित। धौलपुर से प्रमुख खबर। जिला कलेक्टर राकेश जायसवाल ने जिले में साप्ताहिक बंदी के लिए आदेश, जिसमें धौलपुर उपखंड क्षेत्र मंगलवार, राजाखेड़ा उपखंड क्षेत्र एवं बाड़ी उपखंड क्षेत्र बुधवार तथा बसेड़ी उपखंड क्षेत्र रविवार को साप्ताहिक बंद रखा जाएगा। साप्ताहिक दिनों में व्यावसायिक प्रतिष्ठान बंद रहेंगे तथा बाजार की छुट्टी रहेगी। राजस्थान के खेतड़ी में प्रसिद्ध सिद्धि विनायक मंदिर वृंदावन के संत ने बनवाया था। खेतड़ी राजस्थान से खास खबर। तांबा नगरी व छोटी काशी के रूप में प्रसिद्ध खेतड़ी के जूहू झोझू धाम में सिद्धि विनायक मंदिर बड़ी श्रद्धा स्थली बनता जा रहा है। मन भावन रूप से विराजे भगवान गणेश की आराधना के लिए आस्था वालों का रेला लगा रहता है। वर्ष 2003 में बने इस मंदिर का निर्माण वृंदावन के तपोवन आश्रम के महंत विद्यार्थी श्री महाराज ने कराया था। पूर्ण विधि विधान से स्थापित यह मंदिर लगातार क्षेत्र में प्रसिद्धि प्राप्त करता जा रहा है। प्रतिवर्ष गणेश चतुर्थी पर यहाँ विशाल मेले का आयोजन होता है। इस मंदिर में दूर दूर से श्रद्धालु अपनी मनौती मांगने आते हैं तथा भगवान गणेश की पूजा अर्चना में लीन हो जाते हैं। पहाड़ी क्षेत्र में रिद्धि सिद्धि के साथ विनायक मंदिर में भगवान गणेश विराजमान हैं। आदम कद मनोहारी रूप से यहाँ मूर्तियां भव्यता के साथ दिव्यता में लिए हुए हैं, जो दर्शनार्थियों को मंत्रमुग्ध करती हैं। मान्यता है कि यहाँ मांगी जाने वाली हर मनोकामना पूर्ण होती है।